हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं एक मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन वेसन मुक्ति तक ग्य हूँ मैं आपको उताने वाला हूँ आज की बदन का दर्द और उसका इलाज कैसे किया जाए साइकोलाजी से मानसुपचार से काफी सारे लोग मेरे पास में आते हैं कि जिनको पीठ में दर्द होता है कमर में दर्द होता है कंदों में दर्द होता है और सब तरह की जाच करने के बाद में भी कि उसमें कुछ निकलता नहीं जैसा MRI किया scans किया अलगे तरह के सब तरह की दबाई खाई मगर उनका यह जो दर्ध है कंदों का या पीट का या कमर का जाता नहीं और इतना दर्ध कभी-कभी हो जाता है कि उनको सहन होता नहीं है उनको काम करना मुश्किल होता है फिर वो ट्रेक्शन लेते कुछ लोग कुछ लोग कोई सेक लेते हैं फीजियो थेरेपी करते हैं और फिर आखिर एक बार मेरे तरफ भीज देते हैं कि आप एक बार देखो आपके दिमाग के उपर कोई stress है क्या tension है क्या और फिर वो मेरे पास में आता है जब आता है तो मैं उनको पूछता हूँ कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है क्या conversation है क्योंकि ऐसा पाया गया है कि गुस्सा करना द्वेश इरिश्या करना द्वेश करना गुस्सा करना और अपराधी पन की भावना अपने मन में रहना यह बहुत बड़े डेंजर के conversation है बहुत धुके के conversation है मैं फिर से बोलता हूँ guilt मतलब अपराधी पन की भावना resentment मतलब द्वेश या गुस्सा या criticism मतलब टिका करना चीड आना किसके ऊपर मतलब यह जो भावना है जो है यह बहुत खतरनाक conversations दिमाग में है और यह दि लोगों के ऊपर रहते हैं कि अपने आजू बाजू वाले लोगों के बारे में यह है और उससे पी ज्यादा अपने बारे में है तो वो खत्रे के conversation से खत्रे के dialogue दिमाग में चलते हैं खत्रे के अंत्रमन में शब्द चलते रहते हैं हम अपने आप से बात करते रहते हैं तू इतना अच्छा नहीं है मैंने ऐसा क्यूं किया यह आपने गोलते तूने ऐसा करना नहीं चाहिए था तो अपने उपर प्यार नहीं करता है तूने फालतु का काम कर दिया ऐसा हम अपने आपको कोशते रहते हैं अपने आपके उपर प्यार नहीं करते हैं मैं इतना अच्छा आदमी नहीं हूं मैं इसे बार बार गलतियां क्यों हो थी समझ में नहीं आता तो ऐसा बोला जाता ह यह जब आप आपके उपर प्यार में करते हो, आपके उपर आप चीड है प्रकार की गुस्सा है, आपके उपर आप अपराधियपन की भावना है अपने मन में, यह अपने आपके उपर टिका कर रहे हो आप, त्वेश कर रहे हो, तो यह बहुत बड़े ऐसे conversations है, मतलब यह भ है वही आपकी body में जो भी कोई चल रहा है जो भी कि लक्षन जो भी कोई तकलिव है तो वो आपके confrontation कैसी दिमाग में है वो बताती ये चो भी आपको तकलिव है बोर रिए और इसमेंगे कुछ निकलता नहीं है तुद ये निकलता भी है तो ये आपके deLEX ne के conversations क्या है वो बताती है कि तकलिब क्या है अक्सर यह लोगों के अपने parents के साथ में अपने माबाब के साथ में अच्छे relationship नहीं रहते हैं वह अपने पिता जी को मतलब डैडी को या माँ को कोशते रहते हैं उनको दोश देते रहते हैं कि अभी मेरी condition है इसके बारे में वह जवाबदार है या लोगों को आजवाजवारे कोशते रहते हैं अगर ज्यादा तर उनका रहता है कि बच्पन से उनको ऐसा लगता है कि हमको जैसा हमारा पालन कोशन करना चीए था वैसा उन्हें किया नहीं है मैं उनको अरनम बोलता हूँ कि माबाप ने जो किया वो किया उनका जितना दिमाग चल रहा था उतना उन दिमाग चला है और आपका पालन कोशन किया आपको बढ़ा किया उनने कुछ गलत नहीं किया उनकी जितनी क्षमता थी वो जो भी कुछ कर सकते थे वो उनने किया लेता है माबाब के साथ में आपकी relationship आपके रिष्टे बराबर नहीं है तो वो body में आते हैं और वो feet dirt, कमरदर्थ, कंदो का dirt, सरदर्थ इसमें आता हैं कि कभी सारे लोग अपने आपके उपर प्यार नहीं करते हैं ये आप आपके उपर प्यार नहीं करते तो बाकि लोग कहां से प्यार करेगे मतलब अपना खुद का स्वीकार नहीं करना मैं जैसा हूँ ऐसा हूँ और जैसा नहीं हूँ ऐसा नहीं हूँ मैं मेरे उपर प्यार करता हूँ यदि आप आपके उपर प्यार करना चलू करेंगे तो लोग उपर प्यार करना चलू करेंगे और फिर लोग आपके उपर प्यार करना चलू करें तो ये भावना ये देखनी है तो वो मैं जो हमारे पास में पेशेंट साते हूं, को ये पहले बोलता हूं, ये देखो, कि आपने आपके मन में अपरारीपन की भावना कुछी है, number 1, मैं इतना अच्छा नहीं हूँ, ये डायलौक कितना चलो ये दिमाग में, अपने खुद के दिमाग में, फिर अपने तो अपने को जो भी कुछ है जो भी कुछ गल्दिया की है तो अपने आपको पहले माफ करो अपने आपको माफ करना से को और दिल से माफ करना से को लोगों को माफ कर दो और जब आप लोगों को और खुद को माफ करेंगे न तो पीट पेट का दर्थ क्या कैंसर भी ठीक हो ज पच्पन पर्तिशत लोग पच्पन लोगों को ऐसी विमारिया रहते हैं कि जिसका मतलब कोई इलाज करने की जरूदी नहीं है वो साइकोलोजीकल है उनको नर्वसने से उदा सीनता है उनको कुछ अच्छा लगता नहीं है और वो सब बॉड़ी के ओपर निकलता है तो मानसवचार में चीज़ जरूरी है और यह दी चार पांच चीज़े यह दी आप करते हो तो बिर आपके बॉड़ी फंक्शन्स ठीक हो जाएगे वैसे एक बहुत बड़ी बात जो है वो है अंडिलिवर कम्यूनिकेशन है अंडिलिवर कम्यूनिकेशन मतलब खुली बात किससे भी नहीं करना अपने आजु-बाजु वाले लोगों के बारे में अपने ढिमाग में ऐसी बात रखना कि जो मैं खुले दिल से बोल नहीं सकता हूं Cliff उनके बारे में अपने मन में ऐसा चालू रखना kuch n. 95 n. kobaran और फिळी बात नहीं करना, उससे भी इस गुछ्सा आते रहता है, लोगों के उपर गुस्सा आते रहता है, अपने उपर गुस्सा आते रहता है, रिलेशन्शिप में धरार आती है, तो लोगों से खुली बात करो, उनको उनका इंसल्ट ने होगा, उनको बुरा ने लगेंगा, इस तरह से आप उनसे बात कर सकते हो, आप लोगों को रिक्वे ने कि आपके संपर्ग में काफी सारे लोग आते हूंगे जिनको पीट का दर्द पेट का दर्द कमर का दर्द कंदो का दर्द है और वो डॉक्टर डॉक्टर घूम रहे काफी सारे इन्विस्टिकेशन कर रहे और उसमें कुछ निकलता नहीं यह उनको ये आप वीडियो प्रूज शेर करो, WhatsApp पे शेर करो, Facebook पे शेर करो, सब्सक्राइब करो, काभी सारे मेरे वीडियोद आते जाएंगे, आपको हरम भपते में अलग-अलग विशों के उपर तो वो भी आपको इंटिमेशन आते जाएंगे, तब सब्सक्राइब करो और वो बेल आइकोन आएंगा, सब्सक्राइब करो, thank you very much.